हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel self practice medinfo में। आज हम जानेंगे डिलीवरी के टाइम आठ ऐसे इंजेक्शन जो इस्तेमाल में लिए जाते हैं, उनके बारे में आज समझते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम जानेंगे इंजेक्शन के नाम के बारे में, उसके कंपोजिशन के बारे में, उसके यूज के बारे में। पहला इंजेक्शन है सिंटोसिनॉन। इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें जो है ऑक्सीटोसिन पाया जाता है और इसका उपयोग कब किया जाता है, यानी इसका यूज कहाँ पे किया जाता है, तो यूट्रस के सिकुड़ने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी कॉन्ट्रैक्ट यूट्रस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और कंट्रोल ब्लीडिंग यानी ब्लीडिंग के को कंट्रोल करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, रक्त बहाव को नियंत्रित करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट मेडिसिन है पिटोसिन। इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें जो है ऑक्सीटोसिन होता है और इसके यूज के बारे में बात करें तो इसमें जो है कॉन्ट्रैक्ट यूट्रस में इसका यूज इस्तेमाल किया जाता है और कंट्रोल ब्लीडिंग यानी रक्त के बहाव को नियंत्रण करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। कई कई केस में काफ़ी ब्लीडिंग होने लगती है तो उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके डोज के बारे में बात करें यानी कितनी डोज में इसको, इसको पेशेंट को देना चाहिए तो ten I U per M L one time, यानी कि ten I U per M L एक बार की डोज से इसको दिया जाता है। नेक्स्ट मेडिसिन है मेथर्जिन। मेथाइलर्गोमेट्रिन होता है। इसके यूज के बारे में बात करें यानी इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है तो कंट्रोल ब्लीडिंग आफ्टर डिलीवरी यानी डिलीवरी के बाद होने वाली ब्लीडिंग को कंट्रोल करने के लिए मेथर्जिन का इस्तेमाल किया जाता है। And bleeding control after abortion, कई कई केस में अगर एबॉर्शन हो जाता है तो ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है तो ऐसे केस में भी मेथर्जिन का इस्तेमाल किया जाता है। इसके डोज के बारे में बात करें तो point two M G per M L की डोज से पेशेंट को एक बार लगाया जाता है। नेक्स्ट टैबलेट है मेथर्जिन। इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें भी जो है मेथिलर्गोमेट्रिन पाया जाता है। एंड इसके यूज के बारे में बात करें तो कंट्रोल ब्लीडिंग आफ्टर डिलीवरी या एक टैबलेट फॉर्म में होती है तो डिलीवरी के बाद होने वाले ब्लीडिंग को कंट्रोल करने के लिए इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। इस, इसके डोज के बारे में बात करें तो टू टाइम यानी दिन में दो बार दिया जाता है।
नेक्स्ट इंजेक्शन है कार्बोप्रोस्ट। इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें जो है कार्बोप्रोस्ट ट्रोमेथानाइन पाया जाता है। इसके यूज के बारे में बात करें यानी इसका इस्तेमाल कहाँ होता है तो कॉन्ट्रैक्शन ऑफ यूट्रस यानी यूट्रस को सिकुड़ने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, या बिफोर एबॉर्शन, एबॉर्शन करने के पहले इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसके किस रूट से पेशेंट को लगाया जाता है तो आईएम यानी इंटरमस्कुलर ही इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसकी डोज के बारे में बात करें तो 125 mcg पर ml वन टाइम यानी 125 mcg पर ml की डोज से पेशेंट को एक बार लगाया जाता है। नेक्स्ट जेल नेम है, जेल मेडिसिन नेम है जो जेल फॉर्म में है, सर्विप्राइम। इसके कंपोजिशन के बाद बारे में बात करें तो इसमें जो है डिनोप्रोस्टोन पाया जाता है। इसके यूज के बारे में बात करें यानी इसका इस्तेमाल कहाँ कब किया जाता है तो सर्विक्स डायलेशन यानी कि सर्विक्स को डायलेट करने में इस इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके डोज के बारे में बात करें तो पॉइंट फाइव एम जी यानी कि पॉइंट फाइव एम जी एक बार लगाया जाता है। नेक्स्ट इंजेक्शन है एपिडोसिन। इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें जो है वेलेथामेट ब्रोमाइड पाया जाता है। इसके यूज के बारे में बात करें तो पोस्ट ऑपरेटिव पेन यानी कि ऑपरेशन के बाद होने वाले पेन में पेन के रिलीफ के लिए इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। बिफोर सर्जरी सर्जरी डिलीवरी यानी कि सर्जरी के पहले होने वाले पेन के रिलीफ के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसको किस किस रूट से दिया जा सकता है तो इसको आईएम और आईवी दोनों रूट से दिया जा सकता है, यानी कि इंटरमस्कुलर और इंट्रावेनस दोनों रूट से दिया जा सकता है। इसकी डोज के बारे में बात करें तो वन टाइम यानी कि एक बार ही इंजेक्शन पेन रिलीफ में के लिए इसको लगाया जाता है। नेक्स्ट इंजेक्शन है ड्रोट्रिन। इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें इसमें क्या क्या पाया जाता है तो इसमें जो है ड्रोटावेरिन हाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है। इसके यूज के बारे में बात करें यानी इसका इस्तेमाल कब कब होता है तो फास्ट बर्थ या डिलीवरी हो रही हो तो उसमें पेन हो तो उसमें इस, इसका इस्तेमाल किया जाता है। और साथ ही साथ अब कई केस में स्टमक पेन होने पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसकी डोज के बारे में बात करें यानी कि इसके किस कितने टाइम इसको देना चाहिए तो जनरली इसको जो है वन टाइम ही दिया जाता है। और इसके रूट के बारे में बात करें तो इसका जो है आईएम और आवश्यकता पड़ने पे आईवी भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। Thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.